Hello everyone, welcome to our YouTube channel. This is Gurpreet Kaur. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं नई वैकेंसी की जो कि यूपी पुलिस में निकली है असिस्टेंट ऑपरेटर्स की। ठीक है गाइस, ऑनलाइन फॉर्म फिल होंगे और इसका एग्जाम भी ऑनलाइन होने वाला है। इसके बारे में हम लोग जानेंगे कितनी वैकेंसी यहाँ पर आई है, कैसे आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हो, कैसे इसका एग्जाम होगा, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, एज लिमिट क्या रहने वाली है, सभी के बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो ये है आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि आपका दिया गया है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के द्वारा दिया गया है, जिसमें से अगर आप लोग देखें यहाँ पर कि जो अगर वेतन की बात करें तो यहाँ पर दिया गया है पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक हज़ार बारह, एक लाख बारह हज़ार चार सौ के बीच में ये वेतन दिया गया है। वेतन मैट्रिक्स लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग ये वेतन दिया जाएगा। अगर कुल भर्ती की बात करें तो 936 पोस्ट जो है वो निकाली गई हैं। स्पेशल पोस्ट है यहाँ पर, जो कि आप लोग अगर बात करें यहाँ पर कैसे कैसे पोस्ट डिवाइड की गई हैं, जैसे आप लोग जनरल कैटेगरी की बात करें तो तीन सौ उनासी पोस्ट यहाँ पर दी गई है, थ्री सेवेंटी नाइन पोस्ट। आर्थिक रूप से कमजोर यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 92 पोस्ट जो है वो रिजर्व की गई हैं। नॉन क्रीमी लेयर के लिए यहाँ पर दो सौ बावन पोस्ट, 252 पोस्ट को निरक्षित किया गया है। अनुसूचित जाति यानी कि एससी एससी के लिए यहाँ पर कितनी पोस्ट, 195 पोस्ट यहाँ पर दी गई हैं। अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी के लिए 18 पोस्ट को निर्धारित किया गया है। टोटल यहाँ पर 936 पोस्ट जो है वो अवेलेबल है। इसके लिए आप लोग अगर इम्पोर्टेंट डेट देखें तो कब से ये फॉर्म शुरू हो रहे हैं, तो 20 जनवरी से ये फॉर्म जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं गाइस। तो जल्दी से जल्दी जो है इस फॉर्म को फिल करना आप लोग शुरू कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है वो 28 फरवरी है। ठीक है, 28 फरवरी को इसकी लास्ट डेट है, तो फरवरी फरवरी का टाइम आप लोगों के पास है, इसको ज़रूर इसमें फिल कर लीजिएगा। लास्ट डेट पे यहाँ पर जो पेमेंट कर सकते हैं आप लोग इस एग्जाम के लिए फीस पेमेंट, तो वो भी आपका 28 फरवरी ही दिया गया है। अगर हम लोग बात करें यहाँ पर एज लिमिट की, तो आपकी जो एज लिमिट है वो देखी जाएगी 1 जुलाई 2022 के अकॉर्डिंग देखी जाएगी कि आपकी मिनिमम एज जो है वो 20 साल होनी ही चाहिए और मैक्सिमम एज जो है वो 28 साल होनी ही चाहिए। ठीक है, ये आपकी दी गई है। और दूसरी बात, यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया जाता है S C, S T, O B C candidates को, तो ये जो है आप लोग देखिए, ये अकॉर्डिंग टू आपके 2022 रूल्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर होने वाला है। ठीक है, तो ये यहाँ पर एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। जैसे कि आपको पता ही है एस सी एस टी के लिए यहाँ पर 5 इयर्स का एज रिलैक्सेशन दिया जाता है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप लोग इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। एजुकेशन एलिजिबिलिटी यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए उसके बारे में बात करें तो यहाँ पर हेड ऑपरेटर और हेड ऑपरेटर मैकेनिक की पोस्ट जो है वो निकली है। कितनी टोटल पोस्ट है हम लोग जैसे डिस्कस कर चुके हैं, नौ पोस्ट है। यहाँ पर आप लोगों से मांगा गया है, अगर हम लोग बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की तो तीन साल का इंजीनियरिंग डिप्लोमा आप लोगों के पास होना चाहिए। किस किस में ये इंजीनियरिंग डिप्लोमा होनी चाहिए तो वो है आपका इलेक्ट्रॉनिक्स, टेलीकम्युनिकेशंस और आपका इलेक्ट्रिकल, कंप्यूटर साइंस, IT या फिर मैकेनिकल में आपका ये जो इंजीनियरिंग डिप्लोमा है ये होना चाहिए। इस फॉर्म को आप फिल करने के लिए ये क्वालिफिकेशन आपकी चाहिए होगी, ठीक है। तो ये बेसिकली यहाँ पर एजुकेशन एलिजिबिलिटी यहाँ पर मांगी गई है। अगर हम लोग देखें कैटेगरी वाइज तो ये हम लोग देख चुके हैं कैसे कैटेगरी वाइज यहाँ पर पोस्ट को डिवाइड किया गया है। जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर 379 पोस्ट है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 92 पोस्ट है, ओबीसी के लिए यहाँ पर दिया गया है 252 पोस्ट, एससी के लिए 195 पोस्ट और एसटी के लिए 18 पोस्ट को रिजर्व किया गया है। टोटल 936 पोस्ट जो है यहाँ पर दी गई है। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो सभी को यहाँ पर एप्लीकेशन फीस जो है वो देनी पड़ेगी। जनरल ओबीसी के लिए four hundred rupees, S C S T या महिला किसी भी कैटेगरी की हो यहाँ पर सभी को ही चार सौ रुपये फीस देना है। ऑनलाइन ट्रांजेक्शन आपको करना होगा, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू आप लोग कर सकते हैं। ई चालान भी बनवा सकते हैं यहाँ पर फीस पेमेंट के लिए। अगर हम लोग बात करें यहाँ पर आपकी कि फिजिकल एलिजिबिलिटी क्या चाहिए यहाँ पर, तो मेल और फीमेल के लिए अलग अलग दिया जाता है। हाइट जो है मेल के लिए एससी जो जनरल कैटेगरी है, एससी कैटेगरी है और ओबीसी है, तो इनके लिए जो हाइट दिया जाता है वो दिया गया है 168 सेंटीमीटर्स और एसटी के लिए यहाँ पर दिया गया है 160 सेंटीमीटर्स के लोग जो है यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं मेल में। और अगर हम लोग चेस्ट की बात करें तो मेल में ही ये दिया जाता है, मेल में देखा जाता है, तो यहाँ पर आपका चेस्ट सेंटीमीटर्स कितना होना चाहिए, 79 टू 85 जो है मेल कैंडिडेट जो कि आपके जनरल है, ओबीसी है और एससी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। अगर एसटी की बात करें तो यहाँ पर 77 टू 72 चेस्ट जो है वो आपका होना चाहिए, ठीक है। रनिंग मांगी गई है क्योंकि आप लोगों का फिजिकल टेस्ट भी यहाँ पर होने, होने वाला है, तो फिजिकल टेस्ट के लिए जो रनिंग मेल कैंडिडेट के लिए मांगी गई है वो मांगी गई है 4.8 किलोमीटर इन 28 मिनट। तो 28 मिनट में ये आपको रनिंग जो है कंप्लीट कर देनी है। बहुत बड़ा टास्क नहीं है, अगर आप लोग आज से ही तैयारी शुरू करेंगे तो ये एफिशिएंसी भी आपकी बढ़ती चली जाएगी, ठीक है। फीमेल कैंडिडेट की अगर हम लोग बात करें तो जनरल, ओबीसी और एससी के लिए जो हाइट मांगी गई है वो है यहाँ पर 152 सेंटीमीटर्स। अगर एसटी कैंडिडेट की बात करें तो 147 जो है सेंटीमीटर यहाँ पर हाइट जो है वो होनी चाहिए, ठीक है। अगर यहाँ पर फिजिकल स्टेमिना की बात करें तो रनिंग टेस्ट होगा यहाँ पर।
2.4 किलोमीटर 16 मिनट में कंप्लीट करना है। तो जल्दी से आप लोग क्या करेंगे, अपना फिजिकल स्टेमिना बढ़ाने के लिए आज से ही रनिंग शुरू कर दीजिए। अगर आप कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। चलिए सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो सबसे पहले इसमें ऑनलाइन टेस्ट होगा। ऑनलाइन टेस्ट के बाद यहाँ पर होगा आपका physical standard test, document verification होगा, ठीक है। ये सब होने के बाद आपका होगा फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें ऑनलाइन जो पेपर होने वाला है, देखिए पेपर ऑनलाइन होगा, ठीक है। 400 अंकों का पेपर होगा जिसमें से आप लोगों को पूछा जाएगा सामान्य हिंदी, जिसके 100 नंबर का आपका क्वेश्चन सामान्य हिंदी का आएगा। विज्ञान और सामान्य ज्ञान ये जो होगा ये भी आपका 100 नंबर का पूछा जाएगा। संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा ये भी आपकी 100 नंबर की पूछी जाएगी। मानसिक अभिरुचि, बुद्धि लब्धि परीक्षा और तार्किक परीक्षा ये आपकी 100 नंबर की पूछी जाएगी। तो टोटल जो आपका मार्क होगा वो 400 मार्क जो है ये पेपर जो है होने वाला है। ढाई घंटे का पेपर होगा, यानी कि 150 मिनट आप लोगों को इस पेपर को देने में दिए जाएंगे। दूसरी बात यहाँ पर अगर आप लोग देखना चाहें यहाँ पर तो टोटल आप लोगों का अगर हम लोग देखें तो 150 मिनट में आपको ये टोटल पेपर जो है वो करना होगा, ठीक है। 150 मिनट का मतलब है ढाई घंटे में ये पेपर जो है देना होगा आप लोगों को, ठीक है गाइस। तो ये आपका रहेगा। अगर हम लोग बात करें अगला जो टेस्ट होगा वो होने वाला है आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ये आप लोगों को मैंने बताया जैसे, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को 4.8 किलोमीटर रनिंग मांग, मांगा गया है मेल कैंडिडेट के लिए, 28 मिनट में पूरा करना है। और दूसरा 4.2.4 किलोमीटर की रेस जो है वो लड़कियों को करनी होगी, फीमेल कैंडिडेट को करनी होगी और 16 मिनट में ये कंप्लीट करना होगा। Thank you so much guys. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल को, ताकि आप लोगों को नए वीडियोस के नोटिफिकेशन जो है वो मिलते रहे और नई अपडेट जो भी गवर्नमेंट एग्जाम की आती है वो यहाँ पर पूरी तरह आपको मिलती रहेगी, ठीक है गाइस। तो सब्सक्राइब करना ना भूलें गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। Thank you so much, bye bye and take care.